हाई एवरिवन वेलकम तो माई चैनल वी एजुकेशन सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तिसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन आपको मिलते रहें तो आज के इस वीडिव में हम स्टार्ट करने जारे हैं class 11 के chemistry का practical experiment number one जो की है आपका Π्याज पेस्ट तो आज के इस वीडिव मेंавайथ यहांपर हम देखेंगे देखो rate हम निकालेंगे अलग अलग यहांपर वेरियस काइंड ओफ कैमिकल्स हैं यहां पर तो सबसे पहले स्क्रीन पर दिख रहा है यह है टुमेटो फिर है यहां पर लेमन और यह रहापका डिटरजेंट अब क्या करने इन सबको ना हमें इसका एक्स्ट्रैक्ट निकाल लेना है तो सबसे पहले ना हम लोग यह नीबू तो acid के रूप में मैंने यहां पर acetic acid और hydrochloric acid लिया है जैसे कि आप सभी को पता है acetic acid is a weak acid और hydrochloric acid is a strong acid तो यहां पर जितने भी हमने यहां पर extract लियें, chemical लियें, detergent लियें इन सबका हमें pH value निकालना है जिसे हम बारी-बारी से करेंगे तो जो first beaker दिख रहा है इस first beaker में है आपका क्या acetic acid और यहां पर second beaker में है आपका hydrochloric acid और यहां पर हमने tomato का extract लिया हुआ है और यह है आपका detergent water इस water में हम detergent dissolve करेंगे, mix करेंगे यह मैंने water में detergent डाल दिया है अब glass rot से इसे style करेंगे ओके अब क्या करना है अब इन सबको हमना arrange कर लेते हैं और step by step सबका pH value निकालते हैं pH value की बात करें तो जैसे कि आप सबको पता है कि इसमें 0 से लेकर 14 तक की scaling होती है ठीक है जीरो से लेकर 6 तक ये pH value रिप्रेजेंट करता है acid का मतलब 0 से लेकर 6 तक ये acidity को रिप्रेजेंट करेगा 7 नमबर neutrality को रिप्रेजेंट करता है जैसे कि आपका water हुआ है तो water का pH value कितना होता है 7 होता है क्यों होता है क्योंकि ये हमारा neutral है और 8 से लेकर 14 तक के जो value होती है वो होती है हमारी क्या alkaline की तो देखो सबसे पहले हम लोग किसमें ये जो beaker है ये इसमें आपका acidic acid present है और इस acidic acid पे हमने ये pH paper को dip किया है और इसका color देखो कैसा हो गया है orange color हो गया है और इंज कलर हो गया है अब इसको match कर रहे है तो ये कौन से number प्यार है third number प्यार है clear है acidic acid की pH value कितनी हो जाएगी 3 इसी तरह से अब हम hydrochloric acid में देख रहे है hydrochloric acid के लिए हमने pH paper को dip किया है और देख सकते हैं कि ये हमारा dark pink आया हुआ है okay dark pink आया हुआ है ये screen पे जो pH paper इस पे 2 की value नहीं है एक्चल में ये जो pink आया ना dark pink इसको हम 1 पे count करेंगे तो इसका pH value क्या रहा है वन तो hydrochloric acid is a strong acid और यहां पर acidity जो है वो highest है किसकी hydrochloric acid की तो pH value इसकी फिया रहे है बना रहे है नेक्स्ट अब हम pH value देखेंगे इस lemon extract में लेवन में कौन सा acid होता है citric acid होता है citric acid के लिए pH value हम देखेंगे pH paper का जो color आया है कैसा आया ये again citric acid का orange color है ओके यह है tomato tomato की अगर बात करें तो बस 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 आप देख सकते है इस screen पर पीएच पिपर का color कैसा है यहाँ पर इसमेटो के लिए कोई बात नहीं ना ये आया है देखो और के साथ लाइट और इसका फोर आ रहा है इसमेटो स्कैल्प की बात करें तो इसके लिए पीएच वैल्यू आ रही है फोर अब यहां पर यह मैंने क्या किया है यहां पर hydrochloric acid को अब देखेंगे डिटर्जेंट में हमने पीएच पेपर को डिप किया है और अब यहां पर हम देखेंगे इसके वैल्यू कितनी आ रही है यह आ रहा है 12 तो डिटर्जेंट की या प्रीच सोपे वाटर की अगर बात करें तो वैल्यू इसकी आ रही है 12 यह क्या है हमारा alkaline यह जो solution है आप पर डिटर्जेंट solution यह क्या है तो इस तरह से हम क्या करेंगे पी-एच वैल्यू तो इस तरह से हम जितने भी दिएवे solution थे उनकी पी-एच वैल्यू हमें मेज़र की है कि फोरोग या कि फोरोग या